स्वाति मालीवाल से मारपीट के मामले में आरोपी बिभव कुमार को दिल्ली पुलिस ने सीएम अरविंद केजरीवाल के घर से हिरासत में लेकर गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि विभव की गिरफ्तारी के लिए दिल्ली पुलिस कल से ही लगातार उसकी लोकेशन को खंगालने की कोशिश कर रही थी। नमस्कार, स्वागत है आपका Citizenpost में। मैं हूं मीनू वर्मा। आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पूर्व निजी सचिव बिभव कुमार की गिरफ्तारी हो चुकी है। इस बीच पूरे देश में बिभव कुमार को लेकर चर्चाएं तेज हो गई है कि आखिर विभव कुमार ये शख्स कौन है और ये कौन सा शख्स है जो अरविंद केजरीवाल के इतने करीब आ गया और कैसे आ गया। तो आइए आज इस वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करते हैं। बिभव कुमार बिहार के सासाराम से आते हैं। उन्होंने 2004 से लेकर 2006 तक पत्रकारिता का कोर्स किया, लेकिन सक्रिय मीडिया में वह कभी नहीं आए और एक्टिविज्म का रास्ता चुन लिया। वह 2005 में ही अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया के एनजीओ कबीर से जुड़ गए थे। फिर अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ने विभव कुमार को आरटीआई के तहत काम करने की जिम्मेदारी दे दी। बता दें कि एक न्यूज़ चैनल के आरटीआई से जुड़े अभियान को लेकर एनजीओ कबीर ने अहम भूमिका निभाई थी और विभव कुमार यहीं से अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया की नजरों में आने लगे थे। जैसे जैसे एनजीओ के आरटीआई का काम सफल होता गया, वह उनकी नजरों में आते गए और इसी दौरान विभव कुमार दूरदर्शन पर बतौर एक्सपर्ट भी कार्यक्रम से जुड़ने लगे और यहीं से वह अरविंद केजरीवाल के और भी करीब आने लगे। फिर धीरे-धीरे एनजीओ कबीर ने ग्राम स्वराज का काम शुरू कर दिया और विभव को अहम जिम्मेदारियां मिलने लगी। संगठन अन्ना हजारे के संपर्क में आया और यहीं से इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन की रूपरेखा तैयार हुई और फिर 2011 में देश में सबसे बड़े आंदोलन भ्रष्टाचार के खिलाफ हुआ। बता दें कि जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन हो रहा था, उस दौरान तक विभव कुमार अरविंद केजरीवाल के सबसे करीबी बन चुके थे और वह लगातार उन्हें राय भी देते और उनका काम भी करते नजर आते थे। और फिर 2013 में आम आदमी पार्टी को दिल्ली में जीत मिली। इस जीत के बाद अरविंद केजरीवाल से जुड़ा काम विभव कुमार को ही मिलने लगा और विभव कुमार ही वो काम करने भी लगे। वहीं जब 2015 में दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने 70 में से 67 सीटें जीती, तब विभव कुमार को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अपनी कोर टीम में रख लिया और उन्हें अपना निजी सचिव नियुक्त कर दिया। हालांकि आपको बता दें कि बाद में इस पद को उपराज्यपाल ने भंग कर दिया था, लेकिन इस पद को खत्म करने के बाद भी बिभव कुमार सीएम अरविंद केजरीवाल का काम करते ही रहे। और अब जब अरविंद केजरीवाल शराब घोटाले मामले में तिहाड़ जेल में गए थे तो भी उन्होंने छह लोगों का जो नाम दिया था जिससे वे मिल सकते थे, बता दें कि उन छह जरूरी लोगों में बिभव कुमार का नाम भी शामिल था। ऐसे में ये समझना इतना मुश्किल नहीं है कि विभव कुमार सीएम अरविंद केजरीवाल के कितने करीबी हैं। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम ऐसी ही खबरों से अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।